हेलो दोस्तों, राजस्थान सफाई कर्मी भर्ती को लेकर दोस्तों बड़ा अपडेट आज के लिए और पूरे प्रोसेस में दोस्तों डिटेल में जानकारी इस वीडियो में दे रहे हैं, तो दोस्तों वीडियो को ध्यानपूर्वक देखें। तो दोस्तों राजस्थान सफाई कर्मी भर्ती में परीक्षा को लेकर स्थितियां साफ कर दी है। यहाँ पर शौचालय, नालियां, कचरा, सीवरेज व पार्कों की सफाई करवा कर दोस्तों आपको लिया जाएगा। यानी कि प्रैक्टिकल में दोस्तों 50 अंकों का होगा, जिनमें से निम्न है ये आपके करवाए जाएंगे कोई भी एक। दोस्तों आपको सफाई अच्छी तरीके से करना आना जरूरी है ये सारे। उसके पश्चात दोस्तों 50 अंकों के पश्चात में 30 नंबर का इंटरव्यू होगा। दोस्तों इंटरव्यू में सभी विद्यार्थियों के क्वेश्चन होता है कि क्या पूछा जाएगा, किस प्रकार से इंटरव्यू होगा। तो दोस्तों इंटरव्यू में आपके यही पूछा जाएगा कि शौचालय साफ करने के लिए कौन कौन से उपकरण काम में आते हैं, नालियों में कौन कौन से उपकरण काम में आते हैं, कचरा सीवरेज में उपकरण कौन कौन से काम में आते हैं, उनके नाम क्या है। तो दोस्तों यही आपके इंटरव्यू में होगा। नेक्स्ट है दोस्तों बात कर लेते हैं, इसमें प्रदेश में तेरह हजार एक सौ चौरासी पदों पर राजस्थान सफाई कर्मी भर्ती हो रही है। बिना परीक्षा सीधी भर्ती परीक्षा होगी। इंटरव्यू में दोस्तों प्रथम प्राथमिकता किन विद्यार्थियों को दी जाएगी, तो पारंपरिक रूप से सफाई से जुड़े कार्य करने वाले अभ्यर्थियों को प्रथम प्राथमिकता होगी। जो भी दोस्तों इसमें काम करे उनको पहली प्राथमिकता। दूसरी प्राथमिकता विधवा तलाकशुदा महिलाओं को प्राथमिकता होगी। तीसरी प्राथमिकता तुलनात्मक रूप से अधिक उम्र वाले लड़कों को प्राथमिकता होगी जो भी इसमें काम कर रहे हैं। तीसरी चौथी प्राथमिकता होगी चयनित इंटरव्यू व प्रैक्टिकल के अंक जोड़कर लिया जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से चौथा पॉइंट ये हो गया, यानी कि दोस्तों आपके चारों पॉइंट क्लियर हो चुके हैं। अनुभव यहाँ पर मिलेगा। अब दोस्तों अनुभव प्रमाण पत्रों को लेकर आपको थोड़ी डिटेल में समझा देते हैं। अनुभव प्रमाण पत्र कोई भी दोस्तों मान्य कर दिया गया है। इसमें फैक्ट्री, घर, स्कूल, कॉलेज, होटल, ठेकेदार, दुकानदार, मॉल, कोई भी दोस्तों आपको शपथ पत्र, अनुभव प्रमाण पत्र दे सकता है, वह मान्य कर दिया गया है। अब अगर आपके पास अनुभव प्रमाण पत्र फिर भी नहीं मिलता है तो आप दोस्तों शपथ पत्र लगवा सकते हैं। अनुभव प्रमाण पत्रों को लेकर अभ्यर्थी को शपथ पत्र देना होगा तो तथ्यों के सही होने पर प्रमाण देना होगा। स्वयं देगा, दो चरित्र प्रमाण पत्र और देने होंगे, यानी कि दोस्तों आपको तीन टोटल शपथ पत्र देने होंगे, दो चरित्र प्रमाण पत्र और एक आपके शपथ पत्र। ये तीन डॉक्यूमेंट आपके लिए जरूरी है राजस्थान सफाई कर्मी भर्ती में। और दोस्तों जब भी सफाई कर्मी भर्ती में कोई अपडेट आएगा तो आपको सबसे पहले इसी यूट्यूब चैनल पर अपलोड करके बता दिया जाएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।